Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए US और IRAN, मतलब काफ़ी हॉट टॉपिक मैं कहूँगा आज की डेट में US और IRAN. जिस तरीके से इंडिया पाकिस्तान की बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी, उस तरीके से यहाँ पे भी कुछ बिल्कुल अलग ही है। और ये कॉन्फ्लिक्ट जो हो रहा है, इसका रीज़न आप जानते हैं कि बहुत टाइम से अमेरिका IRAN के पीछे पड़ा हुआ है कि ऑल्दो IRAN और अमेरिका की शुरू से ही नहीं बनती, लेकिन अभी के टाइम पे ये कॉन्फ्लिक्ट थोड़ा सा जोर पकड़ रहा है और दोनों आमने सामने बिल्कुल ऐसे हैं कि लड़ने मरने को तैयार हैं। अब लेकिन IRAN के ऊपर ये लड़ाई काफ़ी महंगी पड़ सकती है इंडिया को, क्योंकि IRAN एक बहुत बड़ा सप्लायर है कच्चे तेल का। इंडिया को ही नहीं, बहुत कंट्रीज़ को सप्लाई करता है और तेल के भंडार जो IRAN के पास हैं, यहाँ पे अमेरिका, ये ग्लोबल लेवल की पॉलिटिक्स है, आपको समझना ज़रूरी है, क्योंकि जो शेयर market है इस ग्लोबल लेवल की पॉलिटिक्स का बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है शेयर market के ऊपर। और यहाँ पे जो जैसे कहते हैं ना शेयर market में बड़े बड़े इन्वेस्टर होते हैं, यहाँ पे बड़ा प्लेयर इस पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा प्लेयर अमेरिका है। अब ये US और IRAN आमने सामने है। अभी आपने सुना होगा कि US का एक ड्रोन था, बहुत महंगा ड्रोन था, अंदर गया बिल्कुल। ड्रोन वो होते हैं टोही विमान जिनको कहते हैं, जिनमें कोई भी आदमी नहीं बैठा होता है, उनके ऊपर कैमरेज लगे होते हैं। वो गया, अंदर गया होगा, अभी ऐसा कंप्लीट वो नहीं है, IRAN का कहना है कि वो अंदर आया था, उन्होंने मिसाइल से उसको उड़ा दिया। और अमेरिका ने साथ के साथ बिल्कुल ऑर्डर दे दिया कि IRAN पे स्ट्राइक कर दो, एयर स्ट्राइक, जैसे बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी ना, उस तरीके से एयर स्ट्राइक कर दो, IRAN के ठिकानों को निशाना बना दो। लेकिन 10 मिनट बाद ही ऐसा सुनने में आया कि 10 मिनट बाद ही उन्होंने अपने वो ऑर्डर्स वापस ले लिए। अब क्या, क्योंकि IRAN भी अगर आप देखें इतना कोई हल्का देश तो है नहीं कि कभी भी उस पर अटैक कर लिया जाए। IRAN के पास अपनी खुद भी है और एक रशियन बैकिंग भी है। रशिया की जो पावर है वहाँ पे बैक कर रही है और रशिया का बहुत बड़ा हाथ है IRAN को सपोर्ट करने में। अब IRAN ऐसा अमेरिका का कोई कुछ चीज़ें बिगाड़ तो रहा नहीं है, बट यह है कि वो न्यूक्लियर एनरिचमेंट पर काम कर रहा है, जैसा कि नॉर्थ कोरिया ने भी किया, पाकिस्तान ने भी किया, इंडिया ने भी किया। अब अमेरिका उस पर सैंक्शन से सैंक्शन लगाए जा रहा है, परेशान हो गया है। अब शायद अमेरिका की प्लानिंग हो उसको अटैक करने की। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर हमारे लिए जानने वाली बात आती है वो आती है कच्चा तेल, यानी कि CRUDE OIL. CRUDE oil के प्राइसेस ये सब देख के बिल्कुल बढ़ने लगे। अगर आप पिछला हफ्ता देखोगे तो CRUDE OIL के प्राइसेस बिल्कुल बहुत स्पीड से बढ़े। और ये STOCKS जो मैं स्टॉक आपको बता रहा हूँ, ये जब CRUDE OIL के प्राइसेस बढ़ते हैं तो इनको काफ़ी नुकसान होता है। चलिए जानते हैं कौन से हैं ये शेयर्स और साथ में देखते हैं CRUDE OIL के डिटेल्स। और उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फिर आप नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। ये देखिए, अब सबसे पहली बात, सबसे जब अटैक होगा या कॉन्फ्लिक्ट होगा उससे फ़ायदा क्या होगा? IRAN से तेल खरीदा नहीं जाएगा। सबसे ज़्यादा अमेरिका के पास भी, अमेरिका भी अगर आप देखोगे तो ये oil producing and exporting country जो OPEC ग्रुप है उसके अंदर नहीं आता, लेकिन फिर भी US बहुत बड़ा एक प्रोड्यूसर है ऑयल का। इसीलिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट है Middle East के साथ जो नहीं बनती, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। और US OIL के प्राइसेस तो बढ़ेंगे ही, जब IRAN के तेल बंद कर देगा तो तेल कहाँ से जाएगा? US OIL 10%। और Saudi Arabia वगैरह अगर आप देखें बाकी कंट्रीज़, तो ये तो IRAN के बिल्कुल अपोज करते हैं और अमेरिका के साथ हैं। अब सबसे पहले मैं आपको ये मैप में दिखाना चाहता हूँ, आपको क्लियरली ये समझिए, ये IRAN है, ये ऊपर ये IRAN है, और आपने सुना होगा Strait of Hormuz, Strait of Hormuz ये है। यहाँ से सारा जो तेल है के टैंकर इस तरीके से यहाँ से पास होते हैं इस रूट से। अब ये IRAN है, इधर ये अबू धाबी, दुबई वगैरह हो गया, और UAE है पूरी कंट्री, इधर कतर, बहरीन वगैरह, जितने भी ये ऑयल आता है सब इसी रूट से आता है। और यहाँ पे किसका कंट्रोल है? IRAN का। और इधर ही आसपास कहीं पे जो वो ड्रोन गिराया गया, जो IRAN का मानना था कि वो हमारी एरिया में आ गया, हमने उसको उड़ा दिया। और यहीं पे जो एरिया दूसरा, ये पाकिस्तान है, ये IRAN है, और नीचे जो इतना बड़ा ये कंट्री है ये Saudi Arabia, और यहाँ पे कुवैत। अब देखिए, अब आपको समझना ज़रूरी है, पूरा IRAN का रीजन है और यहाँ पे पाकिस्तान इधर आता है। अब ये पूरा IRAN का रीजन आपको देखिए कितना बड़ा IRAN है, और यहाँ पे जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है वो काफ़ी, मैं कहूँगा ये सारा तेल का इलाका है, सारा कच्चे तेल का इलाका है। तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट, IRAN के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट मतलब कि बहुत बड़ा यहाँ पे मैं कहूँगा ग्लोबल इकॉनमी के लेवल पे बहुत बड़ा जो है झटका लग सकता है, इंडिया को ही नहीं बाकी कंट्रीज़ को भी। आप अगर थोड़ा और छोटे मैप में जाए तो देखिए कितना बड़ा IRAN है। अब यहाँ पे इराक में तो पूरा मैं कहूँगा अमेरिकन फोर्सेस यहाँ पे अवेलेबल, ये मान के चलिए कि इराक के अंदर भी अभी के टाइम पे अमेरिका का कंट्रोल है पूरा। यहाँ अफगानिस्तान पे भी बहुत एरिया अमेरिका के कंट्रोल में है। तो इस तरीके से चारों तरफ से IRAN को अमेरिका ने ऑलरेडी घेर रखा है। अब ऊपर देखिए, लेकिन नॉर्दर्न साइड में रसिया का हाथ यहाँ पे IRAN के ऊपर है। तो ये आप इसको समझिए, ये ग्लोबल जो बन रहा है अभी के टाइम पे, ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट जो हो रही है, तो Saudi Arabia पूरा अमेरिका का पार्टनर है। यहाँ पे कहीं पे भी मैं कहूँगा कि ऑलरेडी, जैसे कि आपने सुना होगा कि कतर को भी इन लोगों ने बिल्कुल ऐसे बांध के रखा हुआ है, साफ चीज़ें वहाँ पे बंद कर रखी हैं। तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है आज की डेट में जानने के लिए कि क्या होगा कच्चे तेल का। अब आपको मैं प्राइसिंग दिखाऊंगा तो आप क्लियरली फिर समझ पाओगे। पिछले अगर मैं बात करूं WTI crude की, WTI crude एक महीने में देखिए कहाँ किस स्पीड से बढ़ रहा है, बहुत फास्ट स्पीड से यहाँ पे ये WTI crude बढ़ रहा है। पिछले एक महीने का अगर मैं डाटा दिखाऊं, ये देखिए 17 जून के बाद किस तरीके से कितनी स्पीड से ऊपर 60 के लेवल को जाना जाने को है। और BRENT CRUDE देख लीजिए, क्रूड के अलग अलग सेगमेंट होते हैं जिसमें डिफरेंट डिफरेंट मैं कहूँगा मटेरियल जो होता है, जो कंपोनेंट्स होते हैं वो अलग अलग होते हैं, उसी के बेसिस पे इसकी प्राइसिंग भी थोड़ा अलग है। BRENT CRUDE भी देखिए कितनी स्पीड से ये देखिए 60-65 के ऊपर जा रहा है। तो ये बढ़ना, जैसे ही ये शेयर, ये CRUDE OIL के प्राइसेस बढ़ते हैं तो सबसे भारी नुकसान होता है हमारे पास जो कंपनीज हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जो कि तेल बेचती हैं, उन कंपनीज को बहुत ज़बरदस्त नुकसान होता है। और ये US Iranian tension की वजह से ये सब चीज़ें हो रही हैं अभी के टाइम पे। तो बिल्कुल जब तक ये मामला शांत नहीं होता CRUDE OIL ऐसे ही बढ़ता रहेगा। इवन इंडिया के जो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, उन्होंने अब Saudi Arabia से भी इंडिया तेल लेता है, तो कह रहे हैं कि भैया तेल के प्राइसेस को कंट्रोल करो, हम जो है सस्टेन नहीं कर पा रहे, हम इतना किस तरीके से वो करेंगे। तो ये सारी चीज़ें, ये पूरा अनरेस्ट चल रहा है रीजन में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ उन शेयर्स की तरफ जो खास यहाँ पे oil drilling and exploration companies, इनका तो भैया ऑयल अगर की रिक्वायरमेंट है ही, अगर CRUDE OIL महंगा होगा तो इनको तो फ़ायदा होता है, जैसे GAIL, ONGC, Petronet LNG, IGL, oil India, इनको तो मतलब मेजर लेवल पे फ़ायदा ही होगा। लेकिन जो नुकसान वाली कंपनीज हैं वो कौन सी हैं, वो हैं सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ रिफाइनरीज और मार्केटिंग कंपनीज, जिनको कहा जाता है OMC, oil marketing company, जैसे कि आता है रिलायंस। तो यहाँ पे अगर तेल के दरों में, तेल के रेट्स में और अगर बढ़ावत होती है तो ये STOCKS सबसे सदमे में आएंगे, सबसे बड़ा झटका लगेगा किसको, Reliance Industries को सबसे बड़ा झटका लगेगा और ये शेयर ज़बरदस्त तरीके से गिर सकता है। अभी 1280 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, 1413 से बिल्कुल गिरता हुआ नीचे आया। IOC Indian oil corporation, इसको भी बड़ा झटका लग सकता है। देखिए 153-54 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अगर थोड़ा बहुत यहाँ पे कंटिन्यूअस जो राइज है वो प्राइस में बढ़ता रहेगा तो स्टॉक बिल्कुल नीचे आ सकता है। हम बात करते हैं BPCL। BPCL कौन सी है? भारत पेट्रोलियम। भारत पेट्रोलियम के प्राइसेस में भी इम्पैक्ट आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये भी एक अपने इसके पेट्रोल पंप्स एंड ऑल देखोगे, ऑयल मार्केटिंग और रिफाइनिंग कंपनी HPCL को झटका लग सकता है। ये शेयर में भी गिरावट, ऑल्दो शेयर market पहले ही डाउन थी, फ्राइडे पूरा इतना तेजी से डाउन गिरी है, ऑलमोस्ट 400 पॉइंट से भी ऊपर ये नीचे गिरी है, तो बिल्कुल धराशायी होकर नीचे गिरी है। इन सब के रीजन आप देख रहे होंगे। और यहीं पे कुछ शेयर्स, जब CRUDE OIL जब महंगा होगा तो कुछ और कंपोनेंट्स है जैसे कि पेट्रोकेमिकल, यहाँ पे भी असर देखने को मिलेगा क्योंकि इनका रॉ मटेरियल और CRUDE OIL से होता है। पेंट्स के शेयर जैसे Asian Paints एक बहुत बढ़िया बहुत ज़बरदस्त शेयर है, लेकिन इसके शेयर में भी भारी गिरावट यहाँ पे देखने को मिल सकती है अगर CRUDE OIL के प्राइसेस बढ़ते रहें, क्योंकि इनका सीधे सीधे असर मैं कहूँगा आपने देखा होगा कि रॉ मटेरियल की कॉस्ट जिस तरीके से अगर बढ़ेगी तो Asian Paint, Berger Paint, Kansai Nerolac ये भी गिरेंगे, क्योंकि रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ रही है। कॉस्टिंग बढ़ेगी तो प्रॉफिटेबिलिटी में कमी आएगी। तो आपने ये सब कुछ देखा, ये reasons, war worries send oil prices soaring. देखिए अब हर जगह आपको ये देखने को मिलेगा, अगर लड़ाई होती है, अगर कुछ भी टेंशन यहाँ पे एस्केलेट होते हैं, ऑल्दो इतने बड़े चांसेस नहीं है, तो ये सब चीज़ तो गिरेगा, साथ में पूरी NIFTY भी डाउन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो ये चीज़ें अभी के टाइम पे जो लेटेस्ट जो खतरा बना हुआ है शेयर market के लिए या ग्लोबल इकोनॉमी के लिए, वो है IRAN US war tensions. वो मैंने आपको डिटेल में मैप में दिखा दिया था कि कहाँ कहाँ आपको किस तरीके से, और इंडिया का तेल सब कुछ यहीं से इसी खाड़ी से आता है। इंडिया क्या क्या बहुत कंट्रीज का ऑयल इधर ही से आता है। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा और मिस्टर TRUMP जी को भी ये समझ में आ रहा होगा कि भैया ये कॉन्फ्लिक्ट जो है US ग्लोबल इकोनॉमी के लिए, US के लिए नहीं, ग्लोबल इकोनॉमी के लिए एक खतरे की घंटी है। लेकिन TRUMP कहाँ समझे ये चीज़, उनका तो इसमें फ़ायदा है क्योंकि US का तेल तो अच्छे दामों पे बिकेगा अगर वो एक मिसाइल IRAN पे छोड़ दे तो। चलिए वाइंड अप करता हूँ वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए और आपकी अपनी राय इस वॉर के बारे में, IRAN, Saudi Arabia, US, इनके बारे में ज़रूर बताएं। आपकी क्या राय है इस कॉन्फ्लिक्ट के बारे में और आप क्या सोचते हैं कि क्या हो सकता है आने वाले टाइम पर, उसको ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you for watching the video.